P C C अध्यक्ष deepak baij हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। आज तमाम जो नेता हैं, मुख्यमंत्री bhupesh baghel भी दिल्ली जाएंगे। और सर, कौन कौन दिल्ली जा रहा है और क्या बैठक कब है?
संभवतः कल ए आई सी सी दिल्ली में प्रदेश स्तर का एक समीक्षा बैठक होगा, उसमें हमारे ए आई सी सी के तमाम बड़े लीडर रहेंगे और हमारे प्रभारी कुमारी शैलजा जी, फिर पूर्व मुख्यमंत्री bhupesh baghel जी और चरणदास महंत जी और टी एस सिंहदेव जी, ताम्रध्वज साहू जी और संभवतः मोहन मरकाम जी भी रहेंगे और मैं भी रहूँगा। तो वहाँ पे जाने के बाद कल बैठक है, फिर उस बैठक में कल हम लोग हिस्सा लेंगे।
जी आ, सर, यहाँ छत्तीसगढ़ में कब बैठक होगी और समीक्षा होगी?
वहाँ से आने के बाद कल तय करेंगे। कल तय करने के बाद फिर छत्तीसगढ़ में प्रदेश स्तर के यहाँ भी समीक्षा बैठक रखेंगे। फिर जीते हुए विधायकों का उनसे भी बैठकें करना है, तो प्रभारी मैम से चर्चा करने के बाद फिर आगे की रणनीति यहाँ के लिए हम लोग अपनाएंगे।
तेलंगाना में शानदार जीत हुई है कांग्रेस की, क्या वहां पे भी जाने का?
तेलंगाना में तो शानदार जीत हुआ है, परिवर्तन का लहर था, हम लोग स्वयं भी गए थे और वहाँ का जनता का आ, मतलब स्पष्ट जनादेश मिला है और वहाँ माहौल भी परिवर्तन का था। तो निश्चित रूप से आज तेलंगाना में सरकार भी बनी है और हमारे साथी सांसद आज मुख्यमंत्री बने रेवंत रेड्डी जी, उनको बहुत बहुत बधाई, शुभकामनाएं।
जी, नेता प्रतिपक्ष को लेकर ये बात हो रही है कि नेता प्रतिपक्ष जो है वो कौन बनेंगे, क्या bhupesh baghel जो है वो नेता प्रतिपक्ष बन सकते हैं, चरणदास महंत बन सकते हैं, इसके अलावा भी नाम आ रहे हैं कि कवासी लखमा से लेकर उमेश पटेल, अनिला बेड़िया।
देखिए, अब तो उसके लिए थोड़ा सा वक्त है, कल का बैठक संपन्न हो जाए, फिर उसके बाद फिर प्रभारी मैम और तमाम आला लीडरों से चर्चा करने के बाद फिर संभवतः उसके लिए अलग से बैठक होगी और संभवतः पर्यवेक्षक उसके लिए नियुक्ति करेंगे दिल्ली से। तो एक प्रक्रिया के तहत उसका चयन होगा और आला कमान करेगी।
जो अभी बैठक के बाद भी जो समीक्षा आएगी, आपको लगता है कि कई लोगों पे गाज भी गिर सकती है अगर पार्टी को ये डाउट हो कि ये उनके साथ नहीं खड़े हुए, जैसे कि संतराम नेताम आए हुए थे, यहाँ प्रोटेस्ट भी किया था उनका, उसी समय जब नतीजे नहीं निकले थे उनका कहना था कि कहीं ना कहीं लॉस हुआ है, जो केशकाल में अगर हम बात करें तो कि पार्टी के लोगों ने ही वो किया है, उन्होंने नाम भी लिया था। तो इसी तरीके से और अलग अलग जगहों पे हालांकि कुछ नोटिस वगैरह निकाला भी, लेकिन क्या बड़ी कार्रवाई भी की जा सकती है या आपसी लड़ाई की भी अगर बात होती है कुछ दो लीडर्स में तो क्या उन पर भी एक्शन लिया जा सकता है?
देखिए, अगर कहीं बहुत सारे विधानसभा से ऐसे आई है शिकायत, कुछ विधानसभा में तत्काल तत्काल चुनाव के दौरान हम लोगों ने कार्रवाई भी की है और बहुत सारी विधानसभा में लिखित रूप से शिकायत आई है। तो इन सब मुद्दों को समीक्षा बैठक में रखेंगे और सभी हमारे प्रभारी और पार्टी के नेताओं से चर्चा करने के बाद फिर आगे क्या करना है उस पर फिर उस पर फैसला करेंगे।
बड़े लीडर पे भी, जो बड़े लीडर्स भी अगर लगता है कि उनकी वजह से पार्टी को हार का सामना करना पड़ा, अगर इस तरह की बातें आती हैं तो क्या उस एक्शन हो सकता है?
नहीं, अगर कहीं गलत है तो पार्टी उसे भी निर्णय लेगी।
जी, अमरजीत भगत का बयान तो आपने कल कहा भी था सर कि उन्होंने कहा था कि अपना अपना देख रहे थे, तो ये आ, कई लोगों का ये बयान आ रहा है कि सामूहिक नेतृत्व की बात कही गई थी लेकिन वो सामूहिक नेतृत्व नहीं दिखा, मैं जीत जाऊं तो दूसरा हार जाए तो मेरा कद बड़ा हो जाए, ये चीजें भी कही जा रही कि शायद ये चीजें भी सामने।
देखिए, अभी तो इस मुद्दे को मैं तो यहाँ नहीं कहूँगा, लेकिन ये सब बात घर की बात है। घर में बैठ के जब पार्टी का निर्णय होगा, जब पार्टी का समीक्षा बैठक होगा, तो निश्चित रूप से ये सब बातें, इन सब बातों पे चर्चा, खुलकर चर्चा किया जाएगा।
लोकसभा के चुनाव भी आगे हैं, तो क्या यही फैक्टर फिर मायने रखेंगे जो चेहरे?
हाँ, लोकसभा का चुनाव है सामने, लोकसभा चुनाव के लिए फिर से तैयारी करना है। कार्यकर्ताओं पर जाएंगे, जनता के बीच में जाएंगे। जो लगभग दस साल के मोदी सरकार की नाकामियों को लेकर हम जनता तक जाएंगे और हमें उम्मीद है, पूरा भरोसा है कि आने वाला लोकसभा चुनाव जितना ज़्यादा हो सके हम छत्तीसगढ़ से सांसद जिता के हम दें, ताकि देश की सरकार बनाने में छत्तीसगढ़ के लिए भी एक मदद हो जाए।
बीजेपी में भी सीएम चेहरा साफ वो नहीं कर पाया, लगातार मंथन जारी, क्या कहेंगे?
अब देखिए, वो तो भारतीय जनता पार्टी बहुमत में है, उनको निर्णय करना है सीएम कब बनाए, किन को बनाए, क्या करना है, तो उनको निर्णय करना है।
आपके सीएम बन गए
इस संबंध में मुझे ज़्यादा कहना तो ठीक नहीं है।
जी। तो ये है deepak baij और आ, कल जो है वो बैठक होगी दिल्ली में और इस पर मंथन किया जाएगा कि हार का कारण क्या था और क्या कौन जो हार हुई है उसमें क्या पार्टी के आ, कई लोगों का हाथ था, आ, वो भी एक फैक्टर है, इस पर भी चर्चा की जाएगी। और जिस जिस तरह से deepak baij ने हमने से पूछा कि क्या बड़ी कार्रवाई आने वाले समय में हो सकती है, उन्होंने कहा कि समीक्षा के बाद ये जरूर है कि कुछ न कुछ एक्शन तो हो सकता है। कैमरा पर्सन इमरान के साथ ममता लांजेवा, news eighteen Chhattisgarh, रायपुर।